हेलो दोस्तों, Let's Crack it में आपका स्वागत है। और 11 सितंबर 2022 का द हिंदू न्यूज़पेपर, उसका साइंस एंड टेक का पेज आप लोगों के सामने। इसकी PDF चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, वहाँ पर मतलब नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो। तो चलिए आर्टिकल की तरफ चलते हैं। ये वाला आर्टिकल काफ़ी अच्छा है हमारे लिए, और शुरू के दो आर्टिकल छोटे वाले, तीसरा आर्टिकल नहीं कवर किया गया है। बाकी ये जो छोटे छोटे आर्टिकल्स हैं इनमें भी देखेंगे क्या चीज़ें काम की निकलती हैं। सबसे पहले लिख रहा है ओजोन लेयर डैमेज, और ओजोन लेयर डैमेज के बारे में आपको पता है स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन लेयर पाई जाती है, यूवी रेस से हमें बचाती है, ये सब कॉमन चीज़ें यहाँ पर हो गई। यहाँ पर बेसिकली ये बताया गया है कि 2019 से लेकर के फरवरी 2020 तक जो आपकी ऑस्ट्रेलिया के अंदर वाइल्ड फायर यहाँ पर लगी थी, बहुत ज़्यादा न्यूज़ के अंदर आई थी, ठीक है, तो उसके कारण भारी मात्रा में जो गैसेज हैं वो एटमॉस्फेयर में गई और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर जो है वो बढ़ गया। सिंपल सी बात है, कहीं पर आग लगेगी तो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर तो बढ़ेगा, इसमें कोई साइंस नहीं है। उसकी वजह से जो ओजोन लेयर है वो यहाँ पर आपकी probably made the hole in ozone layer bigger, तो उससे जो ओजोन लेयर में होल है वो और ज़्यादा बड़ा हो गया। भाई उसमें और भी गैसेज होंगी, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन वगैरह के अलावा, ओके, तो लगभग 70-80 करीब गैसेज निकलती हैं, ओके, मॉनिटर भी नहीं कर सकते बहुत को, तो, तो उससे जो है वो टेम्परेचर लगभग 3 डिग्री से यहाँ पर बढ़ गया था, जिसकी वजह से ओजोन होल जो है वो यहाँ पर बड़ा हो गया। इसमें ज़्यादा स्टडी करने की ज़रूरत नहीं, बस ये सफिशिएंट है। बाकी ओजोन लेयर के प्रोटेक्शन के लिए कौन-कौन सी जो है वो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वगैरह हैं वो सब आपको पहले से ही कवर करके रखने हैं एनवायरनमेंट सेक्शन में। उसके बाद पाकिस्तान में भारी फ्लड्स आ गए, पाकिस्तान में फ्लड्स देखने के लिए मिले, इंडिया में कई जगह ड्रोट्स आए, इंडिया में कई जगह देखें तो क्लाउड बस्ट की सिचुएशन देखने के लिए मिली, इंडिया में उड़ीसा के अंदर आप देखो महानदी रिवर बेसिन में फ्लड्स भी देखने के लिए मिले। तो ये सब क्लाइमेट चेंज के कारण यहाँ पर हो रहा है और पाकिस्तान के अंदर भी ये चीज़ें देखने के लिए मिली हैं। और लगभग कंट्री का 1/3 हिस्सा जो है वो अंडर वाटर में यहाँ पर पहुँच गया है, जिससे 33 मिलियन लोग डिस्प्लेस हुए हैं और 12,000 से ज़्यादा जो हैं वो 1200 से ज़्यादा जो हैं उनकी डेथ भी यहाँ पर हो गई है। इसके कुछ कारण मैंने आपको यहाँ पर साइड में दिए हैं, सेम कारण जो है वो इंडिया में भी वर्क कर सकते हैं, सिर्फ इस वाले को छोड़ करके glacier lake bursting. Glacier lake bursting basically आपका हिमालयन रीजन में होगी और आपका पाकिस्तान का जो नॉर्दर्न हिस्सा है या इंडिया का जो नॉर्दर्न हिस्सा है वो इस पार्ट में पड़ेगा, जहां पर ग्लेशियर लेक बस्टिंग के कारण जो है वो फ्लड्स की सिचुएशन आएंगी। ओके, तो पाकिस्तान में कुछ कारण यहाँ पर हो जाते हैं, जैसे हीट बढ़ती है तो फिर आपका ग्लेशियर मेल्ट होते हैं, स्पेशली नॉर्दर्न रीजन के अंदर, जिससे कि वाटर का जो अमाउंट है रिवर्स के अंदर में इंक्रीज हो जाता है और रिवर से बाहर आ जाता है, स्पेशली इंडस रिवर फ्लो होती है तो वहाँ से ये जो है वो बाहर आएगा, फ्लड की सिचुएशन होगी। इसके अलावा हीट वेव जो है उसके कारण में भी ये भी एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इवेंट के रूप में उभर के आया। हीट वेव्स पूरी दुनिया को इम्पैक्ट करती हुई नजर आई। एक डिप्रेशन बना, लो एयर प्रेशर जो है वो अरेबियन सी के अंदर में बना, जिससे कि भारी रेन जो है वो पाकिस्तान के कोस्टल प्रोविंस पर पड़ी। आप देखो कि नॉर्थ में बाढ़ क्यों आई, पहला पॉइंट, साउथ में बाढ़ क्यों आई, दूसरा पॉइंट। ओके, इसके अलावा कुछ और वेदर एजेंसीज ये भी प्रिडिक्ट कर रही हैं कि ला नीना क्लाइमेट जो है वो, वो भी एक कारण बन रहा है। आपको पता है कि ला नीना के कारण जो सदर्न एशिया, साउदर्न एशिया है, जहाँ पर आपका इंडिया, पाकिस्तान, म्यांमार वगैरह आ जाते हैं, वहाँ पर भारी मात्रा में बारिश होती है और मानसून जो है वो आ, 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 कह सकते हैं कि अ, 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 जो आपका तेज़ रहता है, मतलब मानसूनल बारिश जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। लानीना पिछले तीन साल से जो है वो आ रहा है, 2019, 20, 20, 21 और 21, 22, इसमें भी आपका जो है वो आपका लानीना इवेंट यहाँ पर देखने के लिए मिला। इंडिया और पाकिस्तान दोनों में स्ट्रोंगर मानसून रहा, इसकी वजह से पानी ज़्यादा पड़ा और बाढ़ आ गई। इसके अलावा कुछ और फैक्टर्स भी हैं, ह्यूमन मेड फैक्टर कह सकते हो, like ineffective early warning systems हमारे पास नहीं है पाकिस्तान के स्पेशली। उसके अलावा poor disaster management, political instability Pakistan में, unregulated urban development, storage infrastructure और ड्रेनेज सिस्टम सही नहीं है, और साथ ही साथ जो, अ, लोग हैं वो बहुत ज़्यादा फ्लड जोन्स में यहाँ पर रहते हैं। ये कुछ कारण आपको याद रखने हैं। सेम कारण आपको इंडिया के अंदर में भी याद रखने हैं, कोई बड़ी बात नहीं। इसके अलावा बड़े आर्टिकल की तरफ चलते हैं और यहाँ पर बात की गई है क्लाउड बस्ट की, और क्लाउड बस्ट फोरकास्टिंग जो है वो इंडिया में अभी भी सही नहीं है, उसके पीछे के कुछ कारण यहाँ पर दिए गए हैं क्यों सही नहीं है। शुरू से पढ़ते हुए चलेंगे, पहले क्लाउड बस्ट की डेफिनेशन, उसके कुछ कारण वगैरह सब दिया गया, कैसे बनता है, कैसे होता है, सब चीज़ें यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। क्लाउड बस्ट होता क्या है, तो क्लाउड बस्ट जो है वो आप देखो कि एक छोटे एरिया में छोटे ड्यूरेशन में अगर बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए वायलेंट तरीके से, तो उसको क्लाउड बस्ट का नाम यहाँ पर दिया जाता है। लगभग मिड 19वीं सेंचुरी से ये चीज़ें जो हैं वो रिपोर्ट की जा रही हैं। हालांकि इसके कुछ करैक्टरिस्टिक जो हैं वो अभी तक हमें यहाँ पर नहीं भी पता है, और हमारे जो एफर्ट हैं इसको मॉनिटर करने के, फोरकास्ट करने के, वो भी अभी बहुत ही, अ, अ, कह सकते हैं इनिशियल स्टेज में है, एम्ब्रियोनिक स्टेज में है, यानी कि उतने ज़्यादा डेवलप्ड नहीं है। इसके बहुत सारे डिजास्टर्स इम्पैक्ट होते हैं, बहुत सारे लोगों की लाइफ चली जाती है और, अ, अ, प्रॉपर्टी वगैरह का डैमेज भी यहाँ तो यहाँ पर होता है। इसके अलावा क्लाइमेट भी चेंज हो जाता है और क्लाइमेट चेंज के कारण भी क्लाउड बस्ट की सिचुएशन देखने के लिए मिलती है, जिसका मतलब ये है कि हमें इसमें ऑब्जर्वेशंस को बढ़ाना पड़ेगा, हमें अपनी जो अंडरस्टैंडिंग है उसको एडवांस करना पड़ेगा। क्लाउड्स की अगर हम बात करें तो आपके अर्थ के सरफेस के ऊपर देखें तो क्लाउड्स लगभग 70% एटमॉस्फेयर को कवर यहाँ पर कर लेते हैं। ओके, थिन लेयर होती है, लाइक फ्लोटिंग ओशन की तरह ये आपके आकाश को कवर करते हैं। इसी के साथ साथ आप देखो एंटायर सरफेस ऑफ अर्थ जो है वो वाटर के ज़रिए, मतलब इतना वाटर होता है क्लाउड्स के अंदर में कि वो पूरे सरफेस को एक, अ, क्यूब, एक बेसिकली मीटर तक, सॉरी एक सेंटीमीटर की रेंज जो है वो सफिशिएंटली यहाँ पर कवर कर सकते हैं। तो इतना मतलब यहाँ पर ये बताया गया है कि कितना जो क्लाउड है वो कितना यहाँ पर आपका बारिश को एब्जॉर्ब कर सकते हैं, कितना वाटर उनके अंदर में यहाँ पर होता है। ओके, तो क्लाउड बस्ट इवेंट जो हैं वो इस तरीके से हैं, और cloud burst event cumulonimbus cloud से एसोसिएटेड होते हैं। क्लाउड्स के कई सारे टाइप ज्योग्राफी के अंदर पड़े होंगे, उनमें से एक होता है क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड। इसकी वजह से थंडर स्टॉर्म आते हैं और occasionally due to the monsoon wind surge and other weather phenomena, उसके कारण में भी क्लाउड बर्स्ट जो है वो बन जाते हैं। ये जनरल एक ओवरव्यू यहाँ पर चल रहा है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में आपको रखना है, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स की बात करें तो लगभग 12 से 15 किलोमीटर तक की हाइट के होते हैं, और स्पेशली कभी-कभी तो ये आप देखोगे कि पूरा का पूरा ट्रोपोस्फेयर उसकी हाइट को भी यहाँ पर घेर लेते हैं। ओके, बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ वाटर इनके अंदर में स्टोर होता है। तो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स के बारे में आपको पता होना चाहिए।
इसके अलावा इसके करेक्टरिस्टिक्स की बात करें यानी कि क्लाउड बस्ट के, तो क्लाउड बस्ट को आप क्लाउड के करेक्टरिस्टिक के बेस पर डिफाइन नहीं करते कि क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड यहाँ पर करेगा, सीरस क्लाउड यहाँ पर करेगा। हम जो है वो इसको डिफाइन करते हैं कि कितनी रेनफॉल यहाँ पर होगी। आईएमडी कहता है कि अगर एक घंटे में 100 एम एम की बारिश यहाँ पर हो जाए तो उस सिचुएशन को क्लाउड बस्ट कहा जाता है। ये आईएमडी की डेफिनेशन है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की। यूजुअली क्लाउड बस्ट जो है वो एक स्मॉल जियोग्राफिकल रीजन में होता है और उस रीजन की जो रेडियस है बेसिकली 20 से 30 स्क्वायर किलोमीटर की यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। तो हर जगह हम ये ज़रूर से देख रहे हैं कि एक स्मॉल जियोग्राफिकल रीजन में होगा तभी उसको क्लाउड बस्ट यहाँ पर कहा जाएगा। इंडिया के अंदर क्लाउड बस्ट मानसून सीजन में देखने के लिए मिलते हैं, जब सदर्न अर्ली मानसून विंड्स यहाँ पर आती हैं, वो काफ़ी गर्म विंड्स होती हैं और उससे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा मॉइस्चर आपका इंडियन मेन लैंड पर देखने के लिए मिलता है। मॉइस्ट एयर होती है, लैंड की जो, अ, आपकी, अ, अ, एयर है उससे कन्वर्ज होती है। ओरोजेनिक ग्राफी आएगी तो ये ऊपर भी उठ जाएगी। ओके, लाइक यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ओरोग्राफिक लिफ्ट। ओरोग्राफिक लिफ्ट के कारण मॉइस्ट एयर जो है वो एक हाई एल्टीट्यूड पर पहुँच जाती है, उसकी वजह से सैचुरेटेड हो जाती है, वाटर डेंस होना शुरू हो जाता है और क्लाउड्स की फॉर्म यहाँ पर ले लेता है। ये क्लाउड फॉर्मिंग प्रोसेस यहाँ पर होती है। ओके, तो इस तरीके से जो है वो आपकी ये ओरोग्राफिक फॉर्म जो है वो यहाँ पर बनती है। इसके कारण में आपके क्लाउड्स इस तरीके से बनते हैं, उनके अंदर में काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर होता है, वो मॉइस्चर जो है वो आपका फिर क्लाउड, क्लाउड बस्ट के रूप में देखने के लिए मिलता है, क्लाउड बस्ट के रूप में देखने के लिए मिलता है। ओके, तो स्ट्रॉन्गर मॉइस्चर कन्वर्जेंस देखने के लिए मिलता है और क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड जो है वो यहाँ पर बन सकते हैं इस पर्टिकुलर रीजन में। माउंटेन्स की जो आपकी साइड होती है जहाँ पर आपकी, अ, विंड्स जो है वो ऊपर की तरफ उठती हैं और ये जो है वो आपका इस तरीके से वर्क करता है। तो ये बेसिकली एक प्रोसेस है कि किस तरीके से जो है वो आपकी ओरोग्राफिक लिफ्टिंग होती है और क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स यहाँ पर बनते हैं। क्लाउड बस्ट की बात करें तो cloud burst basically rugged region में होते हैं, जैसे हिमालयन रीजन है, वेस्टर्न घाट है या हिली स्टेट्स हैं जहाँ पर हिल्स होंगी, जहाँ पर ओरोग्राफी, अ, जो है वो देखने के लिए मिलेगी, माउंटेनियस रीजन्स होंगे वहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर भारी मात्रा में जब रेन होती है तो उससे लैंडस्लाइड्स भी देखने के लिए मिलती है, फ्लैश फ्लड्स भी हो सकते हैं और लोग और प्रॉपर्टी को नुकसान भी यहाँ पर होता है। रिसेंटली क्लाउड बस्ट के जो सिचुएशंस हैं वो देखने के लिए मिली हैं हिमालयन फुटहिल्स के अंदर, स्पेशली हिमाचल प्रदेश में 2003 में आई। उसके अलावा आप देखो लद्दाख में 2010 में, उत्तराखंड में 2013 में ये सिचुएशंस देखने के लिए मिली। क्लाउड बस्ट लगातार देखने के लिए मिलते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट पर, वेस्टर्न स्टेट्स पर और मानसून सीजन में तो ये चीज़ें कॉमन यहाँ पर हो जाती हैं। 8 जुलाई 2022 को फ्लैश फ्लड्स देखने के लिए मिले अमरनाथ टेम्पल के आसपास लीडर वैली के अंदर फ्लड्स की सिचुएशन देखने के लिए मिल गई। ओके, कहा यह जा रहा था कि ये जो सिचुएशन है वो क्लाउड बस्ट के कारण हुई है, लेकिन जब जो आपके मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसने इसका कोई रिकॉर्ड यहाँ पर नहीं निकाला।
उन्होंने कहा कि इस तरीके की कोई सिचुएशन नहीं मिलती कि क्लाउड बस्ट के कारण फ्लड्स की सिचुएशन यहाँ पर आई है, ये किसी और वजह से हो सकता है। Weather forecast indicate scattered light rain, उनको तो ये लगा कि एक स्केटर्ड रेनफॉल होगी, लेकिन यहाँ पर आप देखो कि क्लाउड बस्ट की सिचुएशन हुई। इसका मतलब ये है कि आईएमडी के जो मेथोलॉजिकल रिकॉर्ड थे वो कोई सही प्रिडिक्शन यहाँ पर नहीं दे पाए। तो मॉनिटरिंग स्टेशन जो हैं वो बहुत मुश्किल हो जाते हैं। उन, अ, एक तो, एक तो आपका टेरान रीजन है, वहाँ पर ये मॉनिटरिंग स्टेशन लगाना मुश्किल है। दूसरी बात, जो क्लाउड बस्ट के करैक्टरिस्टिक है उसको कैप्चर भी करने के लिए थोड़े से ये सही नहीं है। आप देखो कि जो, अ, लोकल, अ, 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 ये आपकी होती है क्लाउड बस्ट, एक लोकल फिनोमिना है, जैसा कि आपको बताया कि एक स्मॉल एरिया के अंदर होता है। अब लोकल फिनोमिना है तो जो आईएमडी के इक्विपमेंट्स हैं, मॉनिटरिंग स्टेशंस हैं, वो इसको मॉनिटर नहीं कर पाते, क्योंकि एक तो ये छोटे समय के लिए होती है, एक घंटे में, जैसा कि आईएमडी की डेफिनेशन भी है, और बहुत ही लोकलाइज तरीके से होती है, जिसकी वजह से इसको मॉनिटर करने में दिक्कत यहाँ पर आती है। तो मोस्ट ऑफ दीज इवेंट्स जो है वो अनरिपोर्टेड रह जाते हैं, क्योंकि लैक ऑफ मॉनिटरिंग मैकेनिज्म हमारे पास सही से नहीं होता, और जो ये इवेंट होती है उनको अंडरस्टैंड करने की एबिलिटी भी जो मॉनिटरिंग, अ, अ, यूनिट्स हैं उनके पास नहीं है इस तरीके की। तो ये पॉइंट्स आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। इसके अलावा बेंगलुरु के अंदर में भी आपको सितंबर 2022 में भारी बारिश जो है वो देखने के लिए मिली और फ्लड्स की सिचुएशन यहाँ पर बन गई। दो साल पुरानी वीडियो दिखा करके कहा जा रहा है कि क्लाउड बस्ट आए, लेकिन none of the cities weather station उसने क्लाउड बस्ट को डिटेक्ट ही नहीं किया। तो ये भी एक सिचुएशन आप देख रहे हो किस तरीके से फेलियर जो है वो देखने के लिए मिल रहा है, स्पेशली आईएमडी के सेंस में हम इसको कह सकते हैं। स्ट्रॉन्ग मानसून विंड्स आती हैं, सर्ज होती हैं और कोस्टल एरिया में क्लाउड बस्ट की कंडीशन बनाती है in the same way. Okay, तो वेस्टर्न घाट वगैरह से ओरोजेनिक जो, अ, अपलिफ्टमेंट होता है विंड का, और फिर ये सिचुएशन बनती है। मुंबई में आई थी 2005 में, चेन्नई में 2015 और 2022 बेंगलुरु में ये देखने के लिए मिली। इससे क्लाउड बस्ट की सिचुएशन बनेगी, फ्लैश फ्लड आएगा और हमारे पास जो फ्लड मैनेजमेंट पॉलिसीज़ हैं वो पूरी तरीके से धड़ाम हो जाएंगी, वो वर्क नहीं कर पाती हैं। तो अब कुल मिला के बात यह आती है कि इन क्लाउड बस्ट को डिटेक्ट कैसे किया जाए। सैटेलाइट्स का यूज़ हम यहाँ पर करते हैं इसको डिटेक्ट करने के लिए, बट वो लार्ज स्केल मानसून के बेस पर ही देखा जाता है, लो-, क्योंकि क्लाउड बस्ट एक लोकलाइज्ड फिनोमिना है और बहुत ही शॉर्ट पीरियड के लिए होता है। इसका मतलब ये है कि सैटेलाइट जो हैं उनकी क्षमता भी यहाँ पर कम हो जाती है। तो एरिया जो है वो बहुत स्मॉल होता है, जिसकी वजह से क्लाउड बस्ट इवेंट को इंडिकेट करना मुश्किल हो जाता है और ये अनडिटेक्टेड रह जाते हैं। वेदर फोरकास्ट मॉडल्स को भी यहाँ पर ये सिमिलर चैलेंज देखने के लिए मिलते हैं, वो भी इस छोटी ड्यूरेशन के लिए और छोटे एरिया पर वर्क नहीं कर पाते। तो इसका मतलब ये है कि हमें और ज़्यादा स्किलफुल फोरकास्टिंग की ज़रूरत पड़ेगी हिली रीजन में, और उसमें भी कुछ चैलेंजेस यहाँ पर आएंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि, अ, ड्यू टू द अनसर्टेनिटीज़, तो अनसर्टेनिटीज़ भी यहाँ पर निकल करके आती हैं। एक तो ओरोजेनिक यहाँ पर सिचुएशन मिल गई, टेरान जो है वो बिल्कुल भी सही नहीं है, तो ये जो सिचुएशन है ये आपका बनती है माइक्रोफिजिक्स की, और क्लाउड माइक्रोफिजिक्स के बेस पर जो है वो अब नई स्किलफुल फोरकास्टिंग्स लेकर के आनी पड़ेंगी एटमॉस्फेरिक लेवल पर। इसके अलावा डॉपलर्स जो हैं वो लगाए जाते हैं, वेदर रेडार जिनको कहते हैं, ओके।
डॉपलर्स, वेदर रडार्स इनको कहते हैं, इनका यूज़ किया जा सकता है। ये एकदम से आप देखो कि तुरंत जो है वो वार्निंग यहाँ पर देते हैं। वार्निंग्स जो है वो इनकी क्विक होती हैं, इनका इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं और इनको अगर लगा दिया तो मतलब बहुत भारी जो खर्चा है इसमें यहाँ पर आता है। तो ये जो है वो चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो इसका मतलब ये है कि लॉन्ग टर्म मेजर्स आपको लेने हैं, तो उसके लिए एक सबसे सरल और सस्ता उपाय ये है कि आप क्लाउड बस्ट प्रोन रीजन की मैपिंग जो है वो यहाँ पर शुरू कीजिएगा। ये रहे आपके क्लाउड बस्ट प्रोन रीजन, उसकी जो है वो ऑटोमेटिक रेन गोज जो है वो यहाँ पर कीजिएगा। क्लाउड बस्ट प्रोन रीजन्स जो हैं वो वो रीज़न है जहाँ पर पहले कभी लैंडस्लाइड आई हो, कभी भी कहीं पर क्लाउड बस्ट यहाँ पर हुआ हो, तो उन रीजन्स को बना करके एक मैप तैयार कर सकते हैं और आने वाले जो ईयर्स हैं उसमें प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर रीजन में इस समय पर क्लाउड बस्ट होगा, तो वहाँ से पहले से ही लोगों को हटा दिया जाए ताकि फ्लैश फ्लड्स के इम्पैक्ट हैं, लैंडस्लाइड के इम्पैक्ट हैं, उनको यहाँ पर कम किया जाए, रिस्क जो है वो उसको मिटिगेट किया जा सके। ये जो आर्टिकल है वो आपको इस तरीके से कवर करना था। और इसके अलावा अगर हम यहाँ पर देखें, क्लाइमेट चेंज भी लगातार जो है वो अपने फ्रीक्वेंसी बदल रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी क्लाइमेट चेंज की इंक्रीज हो रही है, this called climate vulnerability और क्लाइमेट वेरिएबिलिटी। ओके, दोनों चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर चेंज हो रही हैं, जिससे पूरी दुनिया में जो क्लाउड बस्ट की कंडीशंस हैं वो इंटेंसिफाई यहाँ पर होती चली जा रही हैं। एयर जो है वो वार्म होती चली जाती है, ज़्यादा से ज़्यादा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करती चली जाती है और इसकी वजह से आप देखोगे कि उतना ही ज़्यादा बड़ा क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनेगा। लग जनरली बारह से पंद्रह का बनता है, बट अगर ज़्यादा वार्म एयर हुई तो ये अठारह किलोमीटर का भी यहाँ पर बन सकता है लंबाई में। ये जो सिचुएशन है इसको कहते हैं क्लोसियस क्लैप्रोन रिलेशनशिप। ओके, ये बताती है कि अगर वन डिग्री सेंटीग्रेड राइज होता है टेम्परेचर में तो उससे मॉइस्चर और रेनफॉल में सात से दस परसेंट तक इंक्रीज़ हो सकता है। उसकी वजह से क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड की हाइट भी यहाँ पर बढ़ सकती है और हाइट बढ़ने का मतलब ये है कि भारी मात्रा में बारिश जो है वो यहाँ पर होगी। इससे रेनफॉल का अमाउंट जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और ये जो आपको देखने के लिए मिलेगा कि रिज़ल्ट जो हैं वो अच्छे बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि किस तरीके से चीज़ें यहाँ पर चलती हैं और ये थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान में रखना, थोड़ा फिजिकल और जियोग्राफिकल टर्म्स जो हैं वो कवर हो गई। इसके बाद आगे चलते हैं और यहाँ पर आर्टिकल आ जाता है और यहाँ पर लिखा है aiming to build molecular neuropic neuromorphic computing technology. ये आर्टिकल हमें नहीं पढ़ना, ये हमारे किसी काम का नहीं हो जाता। और बेसिकली इसमें यह बताया गया है कि जो शरीर की आपके ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं, ब्रेन में न्यूरॉन्स होते हैं जो कि इन्फॉर्मेशन को सब स्टोर करके रखते हैं। इन न्यूरॉन्स को अगर हमें मिमिक कराना है तो मिमिक कराने के लिए हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग की ज़रूरत पड़ेगी। कोई मशीन जो आपके न्यूरॉन्स की तरह वर्क करे, ऐसी मशीन्स डेवलप करने के लिए आई I S C Bengaluru के साइंटिस्ट जो हैं वो यहाँ पर वर्क कर रहे हैं दो हज़ार चौदह से।
और इन्होंने ऐसा सब करने के लिए ऑर्गेनिक मटेरियल का इस्तेमाल यहाँ पर किया है। तो याद रखना कि अगर हमें एक न्यूरोमॉर्फिक डिवाइस बनानी है तो उसमें ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों तरीके के मटेरियल का प्रयोग किया जा सकता है। ऑर्गेनिक मटेरियल इनऑर्गेनिक मटेरियल से ज़्यादा बेहतर होता है। तो इस तरीके से वेस्ट को वेल्थ और वेल्थ को साइंटिफिक टेक्नोलॉजी के रूप में तैयार यहाँ पर किया जाता है। बस इतना पॉइंट समझना था, ना ये पढ़ना है, ना ये, ना ये, ना ये, ना ये, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारे काम की बिल्कुल भी नहीं हो जाती। इससे आगे चलते हैं और अगले आर्टिकल पर बात करते हैं। यहाँ पर बेसिकली लिखा हुआ है कि एक नोव मॉलिक्यूल जो है वो यहाँ पर निकाला गया, जो कि आपका माइस के अंदर जो ओबेसिटी है, ओके, उसको प्रिवेंट कर सकता है। ओबेसिटी को प्रिवेंट करने के लिए एक मॉलिक्यूल जो है वो यहाँ पर तैयार किया गया है। देखते हैं कि क्या बात यहाँ पर जो है वो बेसिकली की गई है। हम एक डाइट अपनाते हैं, हम एक डिसिप्लिन एक्सरसाइज यहाँ पर करते हैं, उसके बाद भी हमारी बॉडी शेप में नहीं आ पाती। इसका मतलब ये है कि हम ओबेसिटी से बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं, हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो भी काफ़ी ज़्यादा सीडेंट्री हो गया है। तो हम जो है वो डेवलपिंग वर्ल्ड में तो देखोगे आप कि इरेगुलर तरीके की फूड हैबिट्स भी मिलती हैं, इकोनॉमिक स्ट्रेस भी यहाँ पर होते हैं, जिसकी वजह से लोगों का जो पेट है वो बाहर आ जाता है, मतलब ओबेसिटी की प्रॉब्लम यहाँ पर हो जाती है और उससे बाकी सारी और प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर धीरे धीरे इकट्ठी होने शुरू हो जाती है। तो ओबेसिटी बेसिकली एक life style related health disorder है और ये जो है वो बेसिकली आप देखोगे कि इसकी वजह से आपकी non alcoholic fatty liver disease हो सकती है, डायबिटीज़ हो सकती है, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकती है, ये सब चीज़ें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। इसके लिए मार्केट में कोई भी ड्रग अवेलेबल नहीं है जो कि ओबेसिटी को यहाँ पर कम सके, कम कर सके और इससे एसोसिएटेड जो डिजास्टर्स हैं उनको यहाँ पर कम, डिसऑर्डर्स हैं उनको कम कर सके। ओके, तो ऐसी कोई ड्रग यहाँ पर बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। Over the past year, past two decades, basically पिछले 20 सालों से जो है वो साइंटिस्ट यहाँ पर वर्क कर रहे हैं और इन्होंने जीन मॉडिफिकेशन के बेस पर एक ऐसी जो कह सकते हैं कि प्रोटीन उसको डेवलप यहाँ पर किया है जो कि ओबेसिटी को कम कर सकती है। ओके, अभी स्टडी चल रही है, अभी माउस पर हुई है, ह्यूमन ट्रायल बाद में होगा। ओके, तो एक जीन मॉडिफिकेशन किया, याद रखना इन्होंने जीन मॉडिफिकेशन किया है ना कि genetic sequencing. Okay, genetic sequencing नहीं की, इन्होंने जीन मॉडिफिकेशन किया है, मतलब जो जीन पहले से मौजूद हैं उनमें ही जस्ट चेंजेस यहाँ पर किए हैं, कोई न्यू जीन्स एडिट नहीं किए हैं। तो ये जो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी होती है इसको कहते हैं इपीजेनेटिक्स, और इपीजेनेटिक्स की मदद से हमें जो है वो ये ड्रग जो है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी धीरे धीरे। हमारा जो जेनेटिक मटेरियल है डीएनए, वो एक प्रोटीन के चारों तरफ आपका रैप्ड रहता है। इस प्रोटीन को हिस्टोन प्रोटीन कहते हैं और हिस्टोन प्रोटीन के जरिए ये एक ऑर्गेनाइज्ड जीनोम की तरह यहाँ पर रहता है। Different chemical modifications GNA, DNA और हिस्टोन में अगर हम कर दें तो देखो मॉडिफिकेशन लिख रहा है तो इसीलिए आपको याद रखना है कि ये जेनेटिक मॉडिफिकेशन है, बस उस पर्टिकुलर प्रोटीन और डीएनए में कुछ चेंजेस करने हैं, कुछ भी नया इंट्रोड्यूस नहीं करना है। ओके, तो उसमें कुछ चेंजेस यहाँ पर कर दें तो हम जो है वो ये डायबिटीज़ की सिचुएशन है इससे लड़ सकते हैं, हेल्थ और डिजीज़ से जो है वो लड़ने की कोशिश यहाँ पर कर सकते हैं।
ओके, तो इन्होंने बेसिकली यहाँ पर आप देखो कि we have discovered that one such really studied modification of histone. इन्होंने हिस्टोन के अंदर में, हिस्टोन एक प्रोटीन है जिसके चारों तरफ डीएनए जो है वो जुड़ा हुआ होता है, इसमें कुछ चेंजेस यहाँ पर किए हैं, इसमें कुछ मॉडिफिकेशंस यहाँ पर किए हैं। और ये जो हिस्टोन है इसके अंदर इन्होंने बेसिकली एक, अ, आप देखो कि मॉडिफिकेशन भी दिया गया है, दैट्स कॉल्ड लाइसिन ब्यूटलाइजेशन। ये आपको नहीं पढ़ना, ना ही याद रखना है। और ये जो है वो फैट सेल के डेवलपमेंट में क्रिटिकल भूमिका यहाँ पर निभाता है। तो अब जो है वो इस पर्टिकुलर, अ, जो आपका हिस्टोन का केमिकल निकल करके आया, इस केमिकल के अंदर चेंजेस देखने के लिए मिले हैं। ये बहुत डीप में हो गई, मुझे पता है, इतना डीप में नहीं जाना है, ओके, बट फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ कि आखिर इस तरीके से वर्क यहाँ पर होता है। तो अब यहाँ पर बहुत सारे ईयर्स के एफर्ट के बाद इन्होंने एक सेमी सिंथेटिक डेरिवेटिव यहाँ पर डेवलप किया है। और डेवलप करने का मतलब यह है इन्होंने एक मॉलिक्यूल नेचुरली फाउंड किया है जिसका नाम है कोकुम, और ये कोकुम को साइंटिफिक नाम भी दिया गया है। और ये, अ, बेसिकली इस, अ, कोकुम के ज़रिए जो है वो मॉडिफिकेशन यहाँ पर किए जाएंगे। बाकी को इग्नोर मारो, बहुत ज़्यादा डिटेल में हो रहा है। और ये बेसिकली इन्होंने ट्रेडिशनल नॉलेज का इस्तेमाल किया है और कोकुम इसको जो है, अ, एक्सट्रैक्ट, अ, किया गया है, have been known to be a protective effect against obesity. तो आप जस्ट इसका नाम याद रख लो कि there is something called kokum और इसका इस्तेमाल इस तरीके से यहाँ पर होता है। और ये चीज़ें यहाँ पर मिल जाएंगी। और इसके अलावा furthermore its major chemical constituent garcinol was found to be toxic as it targets many enzymes non specifically. और तो इतना जो है वो आपको यहाँ पर पढ़ना है, बस सफिशिएंट है, इसको इग्नोर करो। इसके अलावा यहाँ पर देखोगे लिखा हुआ है क्वेश्चन कॉर्नर है और क्वेश्चन कॉर्नर में है how common are water containing exoplanets. तो एक्सोप्लैनेट्स के ऊपर स्टडी हुई और एक नई स्टडी ने बेसिकली ये बताया कि जो एक्सोप्लैनेट्स यहाँ पर हैं उनके अंदर भारी मात्रा में वाटर जो है वो प्रेजेंट हैं और वो बिल्कुल भी रॉक की तरह नहीं है, वो हाफ वाटर हैं और हाफ रॉक की तरह यहाँ पर वर्क करते हैं। इस चीज़ को जो है वो यहाँ पर बताया गया। All the water is probably embedded in the rock rather than flowing as ocean और रिवर ऑन द सरफेस। तो ये चीज़ जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगी कि सारा का सारा वाटर वो किसी भी तरीके के ओपन ड्रेनेज सिस्टम के थ्रू नहीं बहता है, वो आपका रॉक्स के अंदर में मौजूद है, रॉक्स के द्वारा एम्बेडेड है एक्सोप्लैनेट्स के अंदर में। ओके, अब ये जो साइंटिस्ट हैं वो इस सब यूनिवर्सिटी के थे, इन्होंने इन पर स्टडी की ग्रुप्स ऑफ प्लैनेट पर, और इन ग्रुप्स ऑफ प्लैनेट को एम ड्वार्फ यहाँ पर कहा जाता है। साइंटिस्ट ने लगभग 43 प्लैनेट्स को जो है वो लुक्ड आउट किया और पता चला कि इनकी डेंसिटीज़ के बेस पर ये बहुत ज़्यादा भारी नहीं है। एक प्लैनेट अच्छा खासा भारी होना चाहिए, लेकिन जितना उनका वजन है वो उतने ज़्यादा भारी नहीं है। ये लाइट है, लाइट होने का मतलब है कि इनके अंदर में वाटर प्रेजेंट होगा या पोर्स जो हैं वो होंगे जिनमें वाटर जो है वो स्टोर हो जाएगा। वाटर पोर होने का मतलब है कि रॉक के अंदर वाटर जो है वो एम्बेड हो जाएगा और किसी भी तरीके का ओपन ड्रेनेज आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। और इसीलिए जब हम एक्सोप्लैनेट्स के ऊपर वाटर डिस्कवरी करते हैं तो हमें ऊपर पानी देखने के लिए नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि वो रॉक के अंदर में एम्बेड यहाँ पर हो गया होगा। तो ये चीज़ जो है वो हमारी हेल्प करेगी स्टडीज़ और इसमें अगर हम देखें तो सरफेस वाटर जो है वो आपका ख़त्म हो गया, क्योंकि उनका जो सूरज है वो प्लैनेट्स उसके पास में थे, क्लोज टू द सन, जिसकी वजह से वाटर जो है वो एवेपोरेट हो गया। और बाकी का जो वाटर है सरफेस की फॉर्म में तो बिल्कुल भी नहीं है, वो आपका रॉक्स के अंदर जो पॉकेट्स हैं उसमें यहाँ पर स्टोर हो गया, जैसा कि मैंने आपको बताया एम्बेड यहाँ पर हो गया। तो जस्ट ये एक्सोप्लैनेट की फॉर्मेशन के बारे में चीज़ें डिस्कस की गई हैं, इसमें भी आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखिए। एम ड्वार्फ को थोड़ा सा गूगल कीजिए क्या होता है, ओके, इसके बारे में आपको और थोड़ा सा जानना पड़ेगा। ये इस तरीके से हमारा जो पेज है वो यहाँ पर ख़त्म होता है। देखो ये आर्टिकल काफ़ी अच्छा था, मेंस में डायरेक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट में क्वेश्चन निकलेगा तो आपको लिखना पड़ेगा पूरा का पूरा क्वेश्चन ऐसा का ऐसा ही। उसके अलावा बाकी चीज़ें तो आप हल्की हल्की देख ही रहे हैं। चलिए ये वीडियो को एंड करते हैं। Thanks for watching, take care.